सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को Asan Zindagi और इस बेल आइकन को प्रेस करें इसी तरह के और वीडियोस प्राप्त करने के लिए।
नमस्कार, मैं शारदा पांडे Asan Zindagi के इस एपिसोड में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको बताऊंगी झूठे चंद्र ग्रहण के बारे में। इसके पहले भी मैं आपको कई वीडियो दी हूँ जिसमें आपको कन्फ्यूजन रहता है। कई हमसे बहनें और हमारे जो दर्शक हैं वो सवाल पूछ रहे हैं कि चंद्र ग्रहण पाँच तारीख को है या नहीं। मैं उनको जवाब दे दे के परेशान हूँ कि नहीं है, नहीं है, नहीं है। पर टीवी चैनल वाले भी और बाकी सब लोग भी बोलते हैं है, लेकिन नहीं है तो नहीं है। मैं आपको यही बताने आई हूँ। जैसे कि इसके पहले भी जब जनवरी में चंद्र ग्रहण का अफवाह फैला था तब भी मैं आपको बताई थी कि आप किसी भी अफवाहों में न पड़ें। जो आपके यहाँ पंचांग है या कैलेंडर है या मंदिरों में आपके जो पुरोहित हैं, कुल पुरोहित हैं, जो बड़े से आने हैं, तमाम जो हमारे बब्बा लोग थे वो घर में ही पंचांग रखते थे और गांव वालों को बताते थे कि कब क्या है। उन बड़े से आनों से भी पूछ सकते हैं। और ऐसे जो भी यूट्यूब में कोई भी वीडियो आता है, कोई भी आ, मतलब ये जो टीवी चैनल वाले हैं, ये भी इतना मतलब बड़ा बड़ा चैनल है, ये लोग भी अफवाह फैलाते हैं। अंत में बोल देंगे कि चंद्रमा धूमिल दिखेगा तो यहाँ प्रभाव नहीं पड़ेगा। अरे जो गर्भवती महिलाएं हैं और तमाम जो चंद्र ग्रहण को मानते हैं, सीधे साधे लोग हैं, उनके ऊपर कितना भार पड़ जाता है, वो कितने परेशान हो जाते हैं। ऐसे <laughs> जनवरी महीने में जो चंद्र ग्रहण पड़ता पड़ा हुआ था, यानी जो झूठा अफवाह के द्वारा जो बताया गया था, तो हमारे घर में काम वाली बाई I तो बोल रही थी कि हम पूरा अपना कपड़ा उपड़ा धो रहे थे। मैं बोली क्यों? तो बोले कि कल चंद्र ग्रहण था। मैं बोली वाह, मैं बोली ठीक है, अब क्या बताएंगे। तो पूरा वो साफ सफाई करते हैं, अपने घर की लिपाई पुताई करते हैं, कपड़ों को धोते हैं, कंबल को धोते हैं, तो लोगों को परेशान करने वाली बातें हो जाती हैं। तो मैं आपको बताऊंगी उन विशेषकर हमको उन पर बहुत वो आता है जो हमारी बेटियां गर्भवती हैं, वो तमाम चीज़ों से दुखी हो जाती हैं कि वो क्या करें कि उनके बच्चे को तकलीफ़ ना हो, उनको ना तकलीफ़ हो। सबसे पहले बताऊंगी कि पाँच अभी जो जून है, इसमें कोई भी चंद्र ग्रहण नहीं है। चंद्र ग्रहण हमेशा पूर्णिमा पर होता है, सूर्य ग्रहण अमावस्या पर होता है, जो कि साल का पहला सूर्य ग्रहण इक्कीस जून को पड़ेगा। इसके लिए मैं विधिवत आपको बताऊंगी आगे। और Asan Zindagi में चंद्र ग्रहण और सूर्य ग्रहण का वीडियो भी डला हुआ है कि उसमें क्या-क्या करना चाहिए, सर्च करके जरूर देखें, उपाय सहित बताया गया है। तो मैं आपको बताऊंगी प्रच्छाया ग्रहण और उपछाया ग्रहण, उपछाया ग्रहण चंद्र ग्रहण के बारे में। तो जो दृश्य होता है, यानी कि जो अपने खाली आंखों से दिखता है कि चंद्रमा चंद्र ग्रहण या सूर्य ग्रहण लगा है, तो वो मान्य है। और अपने भारतवर्ष में जैसे कि कभी-कभी क्या होता है कि भारतवर्ष काफ़ी पहले और बड़ा था, अब बट गया, जैसे पाकिस्तान, बांग्लादेश, तमाम चीन हमारा ज़मीन को कब्जा कर लिया। तो ऐसे और ये जो आपका नेपाल है, ये सब हमारे भारत में था, बहुत बड़ा विशाल भारत देश था। अब ये सब छटनी कटनी होकर जितना भी है, फिर भी बाकी सभी देशों से हमारा भारत देश बहुत ही विशाल और बड़ा है। हमारा भारत वर्ष इतना विशाल है, बड़ा है कि मान लीजिए कि भारत के किसी हमारे छोर में जहाँ से दूसरे देश का सीमा शुरू हो जाता है, वहाँ पर जैसे मान लीजिए Chandragrahn सूर्य ग्रहण लगता है, कभी पूरे भारत में नहीं दिखता, तब भी जब हम कोई पूजा अनुष्ठान कराते हैं तो हम कहाँ पर हैं, पंडित जी उच्चारण करते हैं तो भारतवर्ष से बोला जाता है, क्योंकि हम उसी भारतवर्ष में हैं। भले ही हमको Chandragrahn या सूर्य ग्रहण हमारे यहाँ न दिखे, फिर भी पंडित जी बोलते हैं कि सूतक पातक मान लेना चाहिए, अगर विदेश में है तो नहीं मानना चाहिए, ऐसा भी कर सकते हैं। लेकिन जब है ही नहीं फिर भी बोलते हैं कि हाँ चंद्रमा कटा हुआ नहीं दिखेगा, बस धूमिल दिखेगा, तो क्यों लोगों को परेशान करते हैं? तो मैं आपको बता रही हूँ कि जब दृश्य हो यानी कि दिखे तभी माना जाता है। और ऐसा नहीं, मान लीजिए कि बादल हो गया, तूफान आ गया, ऐसे कोई बात हो गई, या सूर्य ग्रहण Chandragrahn दृश्य नहीं हुआ और है, यानी अगर बादल में छुपा हुआ है तब भी मानना जरूरी है, क्योंकि जब बादल में छुपा रहता है तब भी देखिए आपको जब चांदनी रात है, बादल में चंद्रमा छुपा है तब भी उजाला रहता ही है, कम उजाला हो जाता है। तो मैं आपको बता रही हूँ कि 5 जून को कोई भी Chandragrahn नहीं है। अपने इस 2020 में सिर्फ दो ही, वो भी सूर्य ग्रहण, वो भी एक ही, यानी कि 21 जून वाला ही सूर्य ग्रहण भारत में दृश्य होगा और इसी का सूतक और पातक मनाया जाएगा। और इसके बारे में आपको हम विस्तार से जल्द ही वीडियो देने वाले हैं। जो दिसंबर में लग रहा है, अगहन महीने के जो अमावस्या है उसमें जो लग रहा है सूर्य ग्रहण, वो भारत में दृश्य नहीं होगा, यानी उसका कोई भी सूतक और पातक नहीं मनाया जाएगा। ऐसे ही तमाम ऐसे ग्रह उपग्रह, तमाम ऐसे तारे, तमाम ऐसे चंद्रमा सब लगता रहता है, लेकिन जो हमारे पंचांग में कैलेंडर में है, हमारे उपरोहित कुल पुरोहित या बड़े सयाने बताएं तभी। अफवाहों में पड़ के आप परेशान ना हों। आप अपने खाने पीने का और जो गर्भवती बेटियां हैं, माताएं हैं, वो अपने बच्चे का, अपना खुद का ज़रूर ध्यान रखें। और जब भी Chandragrahn या सूर्य ग्रहण पड़े, Asan Zindagi में सर्च करके देखें उसका उपाय और क्या करना है, क्या नहीं करना है, कैसे गोबर से गर्भवती महिलाओं को कैसे गोठना रहता है, या कैसे तुलसी पत्र रख के उनको जैसे भी, उनको जैसे भी आराम लगे, उनको लेट जाना, बैठ जाना, सब। बूढ़ा और बच्चा बीमार, बीमार में जो गर्भवती महिलाएं आती हैं ये बीमार में आती हैं, बीमार यानी उनको कुछ न कुछ दिक्कत लगी रहती है। तो ये, ये लोग इनको, इन लोगों को यानी अन्न ना खा के बाकी लेट सकते हैं और इन जो ग्रहण वगैरह होते हैं इसमें अपशब्द बोलना, गंदे काम करना, ये सब चीज़ें नहीं करना चाहिए, भगवान का जाप करना चाहिए। तो मैं आपको सिर्फ ये बता रही हूँ कि चंद्र ग्रहण नहीं है। आप सवाल पूछोगे तो मैं आपको जवाब भी यही बताऊंगी कि कोई चंद्र ग्रहण नहीं है, बस एक ही है इक्कीस तारीख को। तो मैं आपको बताई हूँ, आप सावधान रहिए। जब भी आपका कंफ्यूजन होता है तो ऐसे कि हम जो हमसे बहनें पूछ लेती हैं उनको तो हम जवाब दे लेते हैं, लेकिन तमाम बहनें पूछ नहीं पाती हैं तो उनके लिए हम वीडियो बना देते हैं कि आपके बच्चे लोग आपको वीडियो दिखा दें, आप सचेत हो जाएं कि कोई ग्रहण नहीं है। और आप ध्यान से देखोगे तो चंद्रमा धूमिल भी नहीं होते हैं। जैसे कि मान लीजिए सर्दी में जब ग्रहण लगता है तो आप ध्यान दोगे, ये एक प्राकृतिक घटना है। जो सर्दी के जो चंद्रमा होते हैं एकदम निर्मल, एकदम साफ होते हैं। वो इसलिए कि ओस से जो मिट्टी वगैरह जो उड़ती है वो शांत रहती है तो चंद्रमा साफ दिखते हैं। क्यों? अभी जो अभी आपको धूमिल जो दिखेंगे चंद्रमा, इसलिए दिखेंगे कि गर्मी का समय है तो हवाएं तेज़ चलती हैं तो धूल मिट्टी उड़ता है, उस वजह से चंद्रमा थोड़े धूमिल और गाढ़े दिखते हैं, एकदम साफ सफ़ेद नहीं दिखते हैं। यही वजह हो सकता है, बाकी कोई ग्रहण वगैरह नहीं है। जैसे कि मान लीजिए कि सूर्य ग्रहण बताई हूँ अमावस्या में होता है, चंद्रमा हमेशा चंद्र ग्रहण पूर्णिमा में होता है। सूर्य ग्रहण दिन में कभी कभी क्या होता है कि सूर्य डूबते डूबते भी होता है और कभी कभी सूर्य उगते उगते भी होता है। अभी मतलब कि शायद इक्यानवे बानवे में इतना याद नहीं है, सूर्य ग्रहण जब लगा था तो एकदम से रात यानी कि नौ बजे करीब लगा था, एकदम से रात हो गई थी। पक्षी जो पक्षी होते हैं वो जब रात होता है, जब सूर्य ढल जाता है तो दक्षिण की तरफ भागते हैं यानी उड़ते हैं, तो दक्षिण की तरफ पक्षी भागने लगे थे, एकदम से अंधेरा हो गया था, वैसा सूर्य ग्रहण होता है। तो जब ग्रहण लगता है, जैसे मान लीजिए बरसात हो गया किसी कारण बस नहीं दिखा तो वो अलग बात है, लेकिन ग्रहण का पूरा प्रभाव रहता है। ऐसे चंद्रमा का भी भले ही वो बादल में हो न दिखे, पर उनका पूरा प्रभाव रहता है, पूरा उसका मान्यता रहता है। नहाते हैं, दान करते हैं, सभी कुछ करते हैं, घर की साफ सफाई, वस्त्रों का धोना, ये सब कुछ करते हैं। लेकिन अगर नहीं है तो आप बिल्कुल इसको ना मानें। और जो हमारी तमाम बहनें ऐसी हैं जो टीवी में देख लेती हैं, हाँ ग्रहण लगेगा, पंडित जी तो नहीं आता होगा, नहीं बताए, इतने बड़े बड़े पंडित जी बता रहे हैं इसलिए हम ग्रहण को मानेंगे। बाल धोती हैं, कपड़ा धोती हैं, करती हैं, उनका हाँ मन है कर सकती हैं। तो मैं आपको बताई हूँ कि पाँच जून को कोई चंद्र ग्रहण नहीं है, बल्कि पूरे साल में कोई चंद्र ग्रहण है ही नहीं, पूरे विश्व में नहीं है। और दो सूर्य ग्रहण है जो कि यहाँ एक भारत में दृश्य होगा और एक भारत में दृश्य नहीं होगा। तो मैं आपको बताई हूँ पाँच तारीख को कोई चंद्र ग्रहण नहीं है और इसके बाद इक्कीस तारीख का जो सूर्य ग्रहण है उसका वीडियो भी मैं आपको देने वाली हूँ। और जो भी आपको वीडियो चाहिए आप कमेंट करके हमसे मांग सकते हैं, हम वीडियो बना देंगे। अभी काफ़ी गर्मी पड़ रही है क्योंकि नौतपा चल रहा है, तो आप हमारा वीडियो देखें और बिल्कुल ये अफवाहों में ना पड़ें, हमारे साथ बने रहें, देखते रहें Asan Zindagi. तब तक के लिए नमस्कार।
सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को Asan Zindagi और इस बेल आइकन को प्रेस करें इसी तरह के और वीडियोस प्राप्त करने के लिए।